सो हेलो दोस्तों, welcome back to new video. तो दोस्तों, हिमाचल प्रदेश फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंदर जो आप लोगों की वन मित्र की भर्ती हुई थी, जो कि हाई कोर्ट में केस चला हुआ था, फिर हाई कोर्ट ने राहत दी और यहाँ पर जो भी आप लोगों के इंटरव्यूज़ होते हैं उसे समाप्त कर दिया गया था। तो कल की कैबिनेट में एक बड़ी नोटिफिकेशन जारी करते हुए वन मित्र भर्ती को हरी झंडी मिल चुकी है। अब आगे की भर्ती प्रक्रिया किस तरह होगी, उसमें आप लोगों को चयनित किस तरह किया जाएगा, उसके लिए क्या प्रस्ताव यहाँ पर बनाए गए हैं, वो मैं आप लोगों को इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा। यानी आप लोगों को पचहत्तर फ़ीसदी अंक किस हिसाब से दिए जाएंगे और आगे पच्चीस फ़ीसदी अंक किस हिसाब से आप लोगों को मिलेंगे, वो भी पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इसी वीडियो के अंदर दी जाएगी। तो जिन भी कैंडिडेट्स ने अपने फ़िज़िकल अटेंड करने के बाद वो क्लियर किए हुए हैं, वो सभी इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि आगे की जो प्रक्रिया होगी उस पर डिटेल वीडियो आप लोगों को आज के दिन मिल रही है और उसी भर्ती के रूल्स के मुताबिक आप लोगों को आगे भर्ती के लिए रखा जाएगा और आप लोगों को भर्ती इसमें किया जाएगा। तो चलिए फिर बिना बजाय किए हुए जो भी इंफॉर्मेशन आई हुई है वन मित्र भर्ती से रिगार्डिंग, वो हम आप लोगों को बताते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों की मोबाइल स्क्रीन पर इस टाइम दिख रही होगी। तो अब आप लोगों के लिए आगे प्रक्रिया किस तरह की होगी वो सुनिए ध्यान से। तो अब इंटरव्यू इस भर्ती में नहीं होगा, योग्यता से बनेंगे वन मित्र, ठीक है। तो हाई कोर्ट के आदेश के बाद राज्य सरकार ने दस अंकों के साक्षात्कार की शर्त जो है वो हटा दी गई है और आगे की भर्ती प्रक्रिया को हरी झंडी दे दी गई है। कल की कैबिनेट में ही जो है वो इसे मंजूरी दी गई है। अब किस तरह की प्रक्रिया होगी वो मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता हूँ। तो आगे आप सुनिए हर्षवर्धन सिंह चौहान ने इस भर्ती के लिए क्या कहा। तो कैबिनेट ब्रीफिंग में उद्योग मंत्री हर्षवर्धन सिंह चौहान ने बताया कि अब पचहत्तर फीसदी अंक जो होंगे वो आप लोगों के प्लस टू में जो आप लोगों के अंक हैं उसके हिसाब से आप लोगों को दिए जाएंगे और जो पंद्रह अंक होंगे वो सर्टिफिकेशन के आप लोगों को यहाँ पर दिए जाएंगे, ठीक है। तो राज्य सरकार ने दो हज़ार इकसठ वन मित्रों की नियुक्ति को स्वीकृति प्रदान कर दी गई है और दस अंकों के जो व्यक्तिगत साक्षात्कार की शर्त थी वो ख़त्म कर दी गई है, ठीक है। तो अब नब्बे अंक का ही आप लोगों का एक हिसाब से मेरिट यहाँ पर बनेगी, सौ नंबर की मेरिट नहीं होगी। अब सिर्फ नाइन्टी मार्क्स की ही यहाँ पर आप लोगों की मेरिट बनेगी, जिसमें प्लस टू के अंक होंगे जिस हिसाब से उसमें पचहत्तर फीसदी वो अंक होंगे और जो पंद्रह अंक आप लोगों को दिए जाएंगे वो दिए जाएंगे सर्टिफिकेट के। तो सर्टिफिकेट किस तरह किस तरह के होंगे वो मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ। तो इसमें ध्यान से सुनिए, दो हज़ार इकसठ वन मित्रों के लिए जमा दो में पचहत्तर फीसदी अंकों की शर्त जो होती है उसे योग्यता में सबसे पहले आगे रखा गया है। अगर आप लोगों के जमा दो में पचहत्तर फीसदी अंक हासिल हैं, आप लोगों ने किए हुए हैं, तो आप लोगों को पूरे अंक उसमें मिलेंगे। और जब अगर आप लोगों के पचहत्तर फीसदी से कम अंक हैं तो उसे आप जीरो दशमलव सात पाँच से जो है वो गुणा कर सकते हैं, उस हिसाब से आप लोगों को यहाँ पर मार्क्स दिए जाएंगे।
और पंद्रह अंक जो होंगे वो सर्टिफिकेशन के होंगे। सर्टिफिकेट किस तरह की होगी वो मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता हूँ। तो इसमें इकलौती बेटी को मेरिट में तीन अतिरिक्त अंक देने का फैसला किया गया था। पॉलिसी में विधवा, तलाकशुदा या एकल महिला के लिए भी तीन अंक होंगे। आर्थिक रूप से कमजोर यानी ईडब्ल्यूएस और बीपीएल परिवार से संबंधित आवेदक एससी, एसटी, ओबीसी को दो अंक इसमें मिलेंगे। अगर आप लोग NCC, Bharat scout and guide और एनएसएस सहित राष्ट्रीय खेलकूद स्पर्धा में थे तो उसमें पाँच अंक जो हो तय किए गए हैं। तो इस हिसाब से पंद्रह अंक के यहाँ पर आप लोगों की मेरिट एक तैयार की जाएगी और उसी हिसाब से आप लोगों को यहाँ पर रखा जाएगा। तो अगर पचहत्तर फीसदी अंक आप लोगों के प्लस टू में थे वो अंक आप लोगों को पूरे मिलेंगे और पंद्रह अंक आप लोग किस तरह ले लेते हो तो उसके भी आप लोगों को यहाँ पर जो है वो मार्क्स दिए जाएंगे। तो टोटल नब्बे नंबर की ही मेरिट आप लोगों की बनेगी और उसी हिसाब से आप लोगों को यहाँ पर चयनित किया जाएगा।